साथियों नमस्कार, मैं हूं नीरज पटेल और आप देख रहे हैं National Janmat. देशबंदी यानी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किए गए लॉकडाउन की घोषणा के बीच में एक लाइन तर्कवादी सबसे ज्यादा प्रचारित कर रहे हैं। वो लाइन ये है कि इस समय धर्म यानी कि भगवान छुट्टी पर है और विज्ञान यानी कि डॉक्टर ड्यूटी पर हैं। इस लाइन को आगे बढ़ाते हुए तर्कवादी लोगों को यह भी नसीहत दे रहे हैं कि वो श्रमिक जो सैकड़ों किलोमीटर पैदल चल करके, जिनके पैर में छाले पड़ रहे हैं, जिनके बच्चे भूख से बिलबिला रहे हैं, वो लोग किसी तरीके से अपने गांव पहुंच पा रहे हैं। हालांकि स्थानीय प्रशासन ने कम से कम उत्तर प्रदेश में जो दूर-दूर से प-, किसी तरीके से जिला मुख्यालयों पर लोग पहुंच गए, उन लोगों को उनके घर तक पहुंचाने की व्यवस्था जरूर की। लेकिन तर्कवादियों का ऐसे लोगों से सवाल ये है कि कावड़ यात्रा ढोने के लिए तुम ही लोग सबसे आगे आते हो, तो ऐसे में प्रभु तुमको बचाने के लिए, तुमको सुरक्षित पहुंचाने के लिए आगे क्यों नहीं आ रहे हैं। तर्कवादियों और विज्ञानवादियों के बीच में जो ये बहस छिड़ी हुई है, इसी बहस के बीच में एक खबर मेरे हाथ लगी। खबर मध्य प्रदेश से है और खबर ये है कि वहां एक संगठन है, ब्राह्मण एकता अस्मिता सहयोग संस्कार मंच। इसके अध्यक्ष हैं पंडित राकेश चतुर्वेदी। इन्होंने मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के नाम एक पत्र लिखा है। मैं धन्यवाद देता हूं पंडित राकेश चतुर्वेदी को कि इस पत्र के माध्यम से उन्होंने मेरा काम आसान कर दिया है, क्योंकि नोटबंदी के समय में भी मैंने लोगों को समझाने की कोशिश की थी कि उस समय 500 और 1000 रुपए के जो नोट चलन से बाहर हो गए थे, उनको पुजारियों ने मना कर दिया था कि इनको दान पात्र में न डालें। उस समय में भी लोगों ने उससे मैंने सवाल पूछा था कि ये आप जो दान देते हैं ये भगवान के खाते में जाता है या पुजारियों के खाते में, क्योंकि भगवान ने वो पैसा लेने से मना नहीं किया था, आपके मिट्टी के ईश्वर ने वो मना किया था, आपके बीच ईश्वर के और आपके बीच के बिचौलिए ने, यानी कि पुजारियों ने मना किया था कि ये 500 और 1000 रुपए के नोट दान पात्र में न डालें, क्योंकि वो उनके खाते में ही पहुंच रहा था। अब नोटबंदी के बाद देश में एक और मौका आया है, देशबंदी। इस देशबंदी में ये जो पत्र लिखा गया है चतुर्वेदी जी द्वारा, ये सीधा-सीधा संदेश ये है कि मंदिरों के कपाट बंद होने से इनकी रोजी रोटी का संकट सामने आ गया है। इसका मतलब जो प्रसाद आप वहां चढ़ाने जाते थे, जो आप वहां पे धन चढ़ाने जाते थे, वो धन किसी भी आपके ईश्वर के खाते में ना जा करके वहां बैठे बीच के बिचौलियों यानी कि मीडिएटर्स के खाते में जा, जाता था। यही वो रॉन्ग नंबर है जिसने आगे आकर के बता दिया कि वो पैसा मुझे मिलता था, इसलिए अब मेरी रोजी रोटी का संकट आ गया है। मंदिरों के कपाट बंद होने से किनका धंधा चौपट हो गया है, ये पंडित राकेश चतुर्वेदी अपने पत्र में आगे लिख रहे हैं। कोरोना कर्फ्यू की वजह से सभी मंदिरों के कपाट बंद हैं।
नवरात्रि पर भी सोशल डिस्टेंसिंग लागू है, बहुत कष्ट है इनको। उन्होंने आगे कहा कि किस तरह मंदिरों में पूजन पाठ और कर्मकांड करने वाले ब्राह्मणों पर कोरोना कर्फ्यू के कारण रोजी रोटी का संकट आ खड़ा हुआ है। ऐसे में उन्होंने मुख्यमंत्री से मांग की है कि ऐसे कर्मकांडी ब्राह्मणों को तत्काल सहायता राशि उपलब्ध की जाए। अब भी आपके समझ में ना आए तो आपका भला कोई नहीं कर सकता, इसलिए क्योंकि ये रॉन्ग नंबर खुद सामने आकर के बताने की कोशिश आपको कर रहे हैं कि पैसा जो आप मंदिर में चढ़ाने जाते हैं, जो आप फल फूल वहां पर चढ़ाते हैं, वो इन्हीं के पेट में जाता है और उनसे इनकी रोजी रोटी चलती है। अब आपका सवाल ये हो सकता है कि अन्य धंधों की तरह ये भी एक धंधा है, तो मैं इस पर सबसे ज्यादा सवाल क्यों उठाता हूं? फर्क है, जब आप किसी सब्जी वाले को बीस रुपए देते हैं तो उससे उम्मीद करते हैं कि वो अठारह रुपए किलो में आपको सब्जी दे दे, आप उससे दो रुपए बचाने की कोशिश करते हैं, यानी कि जब आप उसको कुछ पैसा देते हैं उसके बदले में वो सब्जी देता है। ऐसे ही फल वाला हो या किसी भी अन्य दुकान, अन्य बिजनेस में जब आप कुछ देते हैं उसके बदले में आपको कुछ मिलता है। लेकिन यहां पर बिजनेस आस्था का है। मैं यही कहता हूं कि अगर इस धंधे को आप बिजनेस की श्रेणी में डाल दें तो मुझे कोई आपत्ति नहीं है। खुल करके ये लोग लोगों के सामने कह दें कि हम धंधा कर रहे हैं, अपनी दुकान खोले हुए हैं, आपको आना है इस धंधे में शामिल होने के लिए तो आइए, वरना मत आइए। लेकिन अन्य बिजनेस को आप धंधा बनाए रखे हैं और इस बिजनेस को आपने आस्था से और लोगों की भावनाओं से जोड़ रखा है। मुझे तकलीफ इसी बात की है कि यहां पर आस्था की और लोगों की भावनाओं की खरीद फरोख्त होती। इस खबर में छुपा सबसे बड़ा संदेश समझो कि इन लोगों के पास जो दिन भर प्रभु के चरणों में रहते हैं, जब खाने के लाले पड़े तो वो सरकार से यानी कि मुख्यमंत्री से कह रहे हैं कि हमें धन उपलब्ध कराइए और खाने के लिए कुछ चीजें उपलब्ध कराइए। ये अपने उस ईश्वर से नहीं मांग रहे हैं जिसकी पूजा अर्चना करने के नाम पर आपसे हजारों लाखों रुपए ऐंठ लेते हैं। कम से कम अपने दिमाग के जाले साफ करके सोचो कि अगर ईश्वर देने वाला होता तो ये मुख्यमंत्री से ना मांग करके ईश्वर से मांग रहे होते। ऐसे समय में एक सुकून देने वाला वीडियो मेरे हाथ में लगा है। तर्कवादी लोगों के लिए राहत की सांस लेने वाला वीडियो है कि मशीनरी में जहां पर आईएएस और आईपीएस लेवल के लोग प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के उस अंधविश्वास की बात का समर्थन करते हुए थाली पीटते हुए रैलियां निकलवा रहे थे, वहीं पर एक पुलिसकर्मी को यह अकल है कि कथा भागवत करने से लोगों का भला होने वाला नहीं है। कथा भागवत को रुकवाते हुए उसने माइक से जो बात कही वो निश्चित तौर पर लोगों के लिए एक नसीहत और संदेश है। सुन लीजिए।
रात दिन एक भागे घूम रहे हैं। एक सौ बहत्तर देश इस वायरस की चपेट में आ गए हैं और जिसका कोई इलाज नहीं है। जो बड़े बड़े क्या मैं मंदिर और अपनी क्या मैं यात्राएं वो सब बंद कर दी हैं। आप भी पढ़े लिखे हो, आप बेटा पढ़े लिखे हो, सब रोज पेपर में और सब में सुन रहे हो, हैं? ये अंधविश्वासी में आप पढ़े हुए हो। अगर किसी को वायरस की चपेट में एक भी आ गया तो तुम सब उसमें हो जाओगे।
बिल्कुल अपने कृपा करके घर जाइए, भगवान को घर याद करिए। अगर इन लोगों के कहने से भगवान मिले करते तो सबसे पहले इन्हीं के इन्हीं को मिलते भगवान। सब बिज़नेस बना रखी है इन लोगों ने। ये भी नहीं करते कि जनता के क्या है, ये उससे खेल रहे हैं। हैं? यहाँ पर यहाँ पर दे रहे हैं क्या मैं भाषण। इतना ज्ञान आप सबको भी है। पूरे देश को आपने इनका नाम नोट कर लो। मेहरबानी करके ये कथा वाचन अपना कम कर दीजिए और सब जगह जहाँ भी हो मना कर दीजिए। ठीक है?
तर्कवादियों को अति उत्साह में नहीं आना चाहिए। उन लोगों को ऐसा लगता है कि इस कोरोना वायरस के समाप्त होते होते ईश्वर की सत्ता धरती से उखड़ जाएगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि ये पहली महामारी नहीं है। इससे पहले बड़ी-बड़ी महामारियां आईं, अकाल आया देश में, भूकंप आया, सुनामी आई, बाढ़ आई, प्रलय आई, प्लेग हुआ, हैजा हुआ, लेकिन इन सब के जाने के बाद, हजारों लोगों के काल के गाल में समा जाने के बाद भी ईश्वर की सत्ता उठ करके दोबारा खड़ी हो गई। उत्तराखंड में वो लोग जो प्रभु के दर्शन करने गए थे, उत्तराखंड में हजारों की संख्या में, लाखों की संख्या में लोगों की मौत हुई, लेकिन उस प्रलय के खत्म होने के बाद सबसे पहले लोगों ने जो काम किया वो अपने धार्मिक स्थलों को बनाने का काम किया। सुनामी के बाद या किसी भी आपदा के बाद जो सबसे पहले देखा जाता है कि लोग अपने धार्मिक स्थलों को सजोने की कोशिश करते हैं। इसलिए धर्म का धंधा सालों साल से चलता चला जा रहा है और वैज्ञानिकता इस पर हावी नहीं हो पा रही है। वजह यह है कि जो धर्म का धंधा है वो सीधे-सीधे स्वार्थ और भय का है। जिन लोगों के घर में पैसा भरा पड़ा है उनका स्वार्थ है कि हमारा पैसा हमसे छिन न जाए। जिनके घर में पैसा नहीं है उनको ये स्वार्थ है कि हम, हमें और पैसा मिल जाए। दूसरा ये धंधा भय का धंधा है कि कम से कम ये लोग जो, जो सैकड़ों किलोमीटर दूर चल करके किसी तरीके से लुटते पिटते लाठी खाते अपने घर तक पहुंचे हैं, वो यह, ये नहीं सोचेंगे कि जिस प्रभु की मैं पूजा करता था वो मुझे बचाने क्यों नहीं आए, बल्कि जिन लोगों से वो ज्ञान लेता है अपने गांव में, जिन लोगों की पाई लागी करता है, वो उसको समझा देंगे कि उसी प्रभु की इच्छा से तो तुम घर तक आ गए। और ये लोग चूंकि ओपिनियन मेकर उन्हीं को मानते हैं तो आगे इसी बात को लोगों आगे बढ़ाते हुए लोगों को उसी भाषा में समझा देंगे। इसका मतलब ईश्वर तकलीफ से घटता नहीं है, तकलीफ होने से ईश्वर बढ़ जाता है। इसका एक उदाहरण बताता हूं। जिन घरों में लोग धन धान से मजबूत हैं, जिनके घर में शिक्षा ज़्यादा है, स्वास्थ्य शिक्षा, स्वास्थ्य बेहतर जिनके सुविधाएं हैं, जिनके घर में, जिनके घर में धन दौलत अच्छा है, जिन लोगों को अच्छे घर मिले हुए हैं, एक बारगी वो इतने ज़्यादा धार्मिक मतांध नहीं होते हैं। उनकी तुलना में वो लोग जो भूख मुफलिसी की ज़िंदगी जी रहे हैं, तकलीफ में जी रहे हैं, बेरोजगार हैं, जिनके घर में गरीबी ज़्यादा है, बीमारी ज़्यादा है, उन्हीं लोगों ने ईश्वर को अपने सीने से लगा रखा है और अपने दिल में छुपा रखा है। इसका मतलब जैसे जैसे लोगों की तकलीफें बढ़ती हैं वैसे ईश्वर का प्रभाव और बढ़ता चला जाता है।
ईश्वर लोगों की समस्या का समाधान करने के लिए नहीं है, बल्कि ईश्वर लोगों को भाग्यवादी बनाता है और ये सोचने पर मजबूर कर देता है कि आप जिस हाल में जी रहे हैं उस हाल के लिए आपके पूर्व जन्मों के कर्म जिम्मेदार थे। इसका मतलब ईश्वर आपको तकलीफ में जीना सिखाता है। कुल मिलाकर के National Janmat वीडियो आपके सामने इसलिए लेकर आया था कि आप किसी के भी भरोसे ना बैठें, ना ईश्वर के ना सरकार के। अगर आपको लगता है कि आपके आसपास कोई व्यक्ति भूख से बिलबिला रहा है तो उसके घर में राशन पानी पहुंचाइए, क्योंकि मानव सेवा ही सच सबसे बड़ा धर्म है मेरी नज़र में। इस बीच में जो फ़ोन मेरे पास आए, मैं आप लोगों को बता देता हूं, मुझे पता है कि मेरी क्षमता या औकात में नहीं है कि मैं इन लोगों की मदद कर पाऊं, फिर भी लोग बड़ी उम्मीदों के साथ मेरे पास फ़ोन करते हैं, तो मैं कोशिश करता हूं, सरकार से गुजारिश करता हूं कि इन लोगों को इनके घर तक पहुंचाने की व्यवस्था किसी भी तरीके से की जाए। अब्दुल जब्बार ने मेरे पास फ़ोन किया, ये चेन्नई के रहने वाले हैं। इन्होंने बताया कि हम 25 लोग फंसे हुए हैं, उत्तर प्रदेश में बरेली ज़िले के बहेड़ी के रहने वाले हैं, एक कंपनी में काम करते थे, कंपनी बंद हो गई, ये सब लोग वहां पर फंस के रह गए। कपिल देव ने मेरे पास फ़ोन किया, जो सुल्तानपुर के रहने वाले हैं, ये भिवंडी महाराष्ट्र में फंसे हुए हैं। इनके साथ में रामकरण ने भी मुझसे बात की, उन्होंने बताया कि हम लोग सैकड़ों की तादाद में यहाँ फंसे हुए हैं। अनिल वर्मा ने मेरे पास फ़ोन किया, ये पंजाब में एक जिला है समाना, वहाँ फंसे हुए हैं। इन्होंने बताया कि हम कुरुक्षेत्र तक पैदल चल करके आ गए थे, लेकिन पुलिस ने लठिया करके हमको वापस भगा दिया, तो हम समाना में एक घर में शरण लिए हुए हैं। ये लखनऊ के मोहनलालगंज के रहने वाले हैं। इसी तरीके से कृपा शंकर ने मेरे पास फ़ोन किया, ये बंगलौर में फंसे हुए हैं, जॉब की तलाश में इंजीनियरिंग करने के बाद वहाँ गए थे, इनके आसपास के लोग वहाँ के लोग वहाँ धंधा करते थे, तो उन्होंने बुला लिया कि आइए इंजीनियर साहब, यहाँ आपको जॉब मिल जाएगा। जॉब तो मिली नहीं, लेकिन कृपा शंकर वहाँ फंस जरूर गए। इन्होंने बताया कि ये प्रयागराज के रहने वाले हैं। सत्येंद्र यादव का फ़ोन मेरे पास आया, गुजरात में एक जगह है मोरबी, जो टाइल्स की फैक्ट्रियों के लिए जानी जाती है। इन्होंने बताया कि इनके साथ 25 लोग यहाँ पर टाइल्स फैक्ट्रियों में काम करने आए थे, ये सीवान बिहार के रहने वाले हैं और हम लोग यहाँ आकर के फंस गए। मेरे पास फ़ोन आया एक तेलंगाना जो अलग राज्य बना है, वहाँ के एक जिले कलूर से, जहाँ पर मुन्ना चौधरी और संजीव ने बताया कि हम 50-60 लोग फंस गए हैं, हम बिहार के पटना जाना चाहते हैं। शिव सागर गौतम ने मेरे पास फ़ोन किया, इन्होंने बताया कि हम दिल्ली में फंसे हुए हैं और ये लोग होटल में काम करने के लिए 8 लोग गए थे, उत्तर प्रदेश के सिद्धार्थनगर के रहने वाले हैं। दोनों तरीके पक्ष सामने आ रहे हैं। वो लोग जो अंधभक्ति करते हैं सरकार की, उन लोगों का कहना है कि ये लोग गांव में जाएंगे तो सोचिए गांव की क्या स्थिति होगी। मेरा सोचने का पहलू ये है कि मजदूर ही क्यों फंसे।
एक्चुअल में ये बीमारी रईसों के द्वारा इस देश में लाई हुई है। इसका मतलब कि ज्यादातर वो लोग जो फ्लाइट से सफर करने वाले हैं, उन लोगों ने, उन लोगों की फ्लाइट नहीं रोकी गई, लगातार सफर जारी रहा और उन लोगों ने इस देश में कोरोना का वायरस संक्रमण फैला दिया। लेकिन उन मजदूरों की बेचारों की क्या गलती है जो एक जून की रोटी के लिए तरस रहे हैं। शिव सागर ने स्पष्ट तौर पर कहा कि सर मैं इतना पढ़ा लिखा हूं, मैं यहां के दिल्ली पुलिस के लोगों से अपील भी कर रहा हूं कि हम सारे लोगों का चेकअप करवा लीजिए, अगर चेकअप में हमारी स्थिति तो ठीक है तब हमें घर भेजिए, और चेकअप में अगर ऐसा समझ में आता है कि हम संदिग्ध हैं तो हमें कहीं भी अलग थलग किसी भी स्कूल में पटक दीजिए। अब सरकार क्या कदम उठाती है? हालांकि इस बीच में उत्तर प्रदेश सरकार ने तमाम लोगों के लिए सैकड़ों बसें चलाई, मैं उनका आभार व्यक्त करता हूं, धन्यवाद देता हूं कि कम से कम आपने सैकड़ों हजारों लोगों को उनके घर तक पहुंचाया। लेकिन अभी भी आपके राज्य के बिहार के देश भर में तमाम सारे मजदूर फंसे हुए हैं, उनके निकालने का भी कोई प्रबंध करिए ताकि वो अपने घर में आकर के ठीक से लॉकडाउन का पालन कर सकें। जय विज्ञान, जय संविधान, जय लोकतंत्र। धन्यवाद।
तो अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और उस बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें जिससे जो मेरे न्यू वीडियो हैं वो आप।